हेलो फ्रेंड्स, TestWala के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हमारी paper 2 unit 1 का ये फोर्थ क्लास है। आज के टॉपिक देखते हैं हम। आज का पहला टॉपिक है हमारा डीपीएसपी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। राज्य को दिए गए सकारात्मक निर्देश हैं जिनका नीति निर्माण में पालन किया जाना चाहिए ताकि भारत एक कल्याणकारी राज्य बन सके और सामाजिक व आर्थिक न्याय की स्थापना हो सके। तो देखिए, इसका उद्देश्य क्या है डीपीएसपी का? लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, ठीक है। इसके बाद संवैधानिक उपबंध, तो संवैधानिक उपबंध में आपका संविधान के भाग चार में अनुच्छेद पैंतीस से इक्यावन तक है, तो ये आप याद रखिएगा, भाग चार अनुच्छेद पैंतीस से इक्यावन तक, ठीक है। स्रोत कौन सा है इसका? स्रोत है आपका आयरलैंड के संविधान से हमने इसको लिया गया है। आपको पिछले वीडियो में भी बताया था, जब भी आप संविधान का कोई भी, संविधान से रिलेटेड कोई भी टॉपिक पे आंसर लिख रहे हैं तो आपको ये दो चीज़ें याद रखनी है, ठीक है। एक तो उसकी परिभाषा आप दीजिए, ठीक है, उसके बाद उसमें आप संवैधानिक उपबंध लिखिए तो वह संविधान में किस भाग में है, संविधान में, में उससे रिलेटेड क्या अनुच्छेद हैं, या फिर वह किस देश के संविधान से लिया गया है, तो ये आप थोड़ा सा याद रखिएगा, ठीक है। इसके पक्ष में कथन और विपक्ष में कथन देख लेते हैं। देखिए, अंबेडकर ने इसको आर्थिक लोकतंत्र के लिए आवश्यक बताया है। के एम पणिक्कर के अनुसार इनका उद्देश्य आर्थिक क्षेत्र में समाजवाद लाना है, ठीक है। बेसिकली जो डीपीएसपी हैं वो समाजवादी राज्य की स्थापना के लिए इनका, इनको संविधान में शामिल किया गया है, ठीक है। वी एन राव ने बताया है इनका शैक्षिक महत्व है। के टी शाह ने इसके विपक्ष में जो के टी शाह का तर्क है वो है डीपीएसपी एक ऐसा चेक है जिसका भुगतान बैंक की दया पे छोड़ दिया गया है, ठीक है। इसके बाद आइवर जेनिंग्स के अनुसार ये इनका उद्देश्य भारत में समाजवाद की स्थापना करना है, ठीक है। तो ये आप कुछ आ, जो प्रमुख व्यक्तित्व हैं उनके कथन है, ये आप कहीं ना कहीं आपके आंसर में जब भी आप लिखें तो उसमें आप इनका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं नीति निर्देशक तत्वों का महत्व या विशेषताएं। ये आपका फाइव मार्कर का क्वेश्चन रहेगा, तो महत्व में आप लिख दीजिएगा कि इनका दुरुपयोग नहीं किया जा नहीं किया जा सकता, आदर्शात्मक स्वरूप है, लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना इनका उद्देश्य है, न्यायालयीन प्रवर्तनीय नहीं है, ठीक है। इसके बाद ये राज्य की शक्ति को बढ़ाते हैं। देखिए, जो मौलिक अधिकार हैं वो व्यक्ति को शक्ति प्रदान करते हैं, मतलब राज्य की शक्ति को कम करते हैं, राज्य के विपरीत वह व्यक्ति को दिए गए हैं, ठीक है। जबकि जो डीपीएसपी नीति निर्देशक नीति निर्देशक तत्व हैं वह राज्य की शक्ति को बढ़ाते हैं, ठीक। नैतिक नियमों पर आधारित हैं। इनके तीन स्वरूप हैं, समाजवादी, गांधीवादी और उदारवादी, ठीक है। इसके बाद आलोचना के कुछ बिंदु देख लेते हैं, ये भी आपका फाइव मार्कर में क्वेश्चन बन सकता है। तो पहला तो यही हो जाएगा कि ये न्यायालयीन प्रवर्तनीय नहीं है। दूसरा, आदर्शात्मक स्वरूप है, मतलब जो इसकी भाषा है वो काफ़ी आदर्शात्मक है जो कि व्यवहारिक नहीं है, ठीक है। ये राज्य की शक्ति को बढ़ाते हैं। इसके बाद व्यक्ति के अधिकारों को घटाते हैं।
अस्पष्ट व अतार्किक हैं। इसके बाद आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन सकता है वो बन सकता है मौलिक अधिकार और नीति निदेशक तत्वों में अंतर। ठीक है, तो अंतर में आप देखिए, अंतर में आप ये अंतर के कुछ बिंदु हैं, इनके आधार पे आप अंतर को लिख सकते हैं। तो इसमें समझाने जैसा कुछ नहीं है, आप केवल ये पढ़ लीजिएगा कि भाई इसकी परिभाषा परिभाषा क्या है, ये किस भाग में क्या अनुच्छेद आते हैं, ठीक है, इस तरीके के पॉइंट दिए हैं, तो ये आप इसको पढ़ लीजिए, ऐसा ऐसा आप इसको छाप सकते हैं। मौलिक कर्तव्य, फंडामेंटल ड्यूटीज़, ठीक है, देखिए भारतीय संविधान में मूल अधिकारों के साथ साथ मूल कर्तव्यों को भी स्थान प्राप्त है। ठीक है, संवैधानिक उपबंध क्या है इसका? मूल संविधान में मूल कर्तव्य नहीं थे। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा संविधान के भाग चार का और अनुच्छेद इक्यावन का के अंतर्गत दस मूल कर्तव्यों को समावेश किया गया है। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। इसके बाद छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया, जिसमें छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं मौलिक कर्तव्यों का महत्व भी आपसे फाइव मार्कर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मौलिक कर्तव्यों का क्या महत्व है। तो ये कुछ पॉइंट लिख दिए मैंने, इनको आप पढ़ लीजिएगा। देखिए पहला रहेगा कि भारत की संप्रभुता और अखंडता की रक्षा। यहाँ पे आप अगर आपको मौलिक कर्तव्य याद हैं तो आप उन्हीं में से पॉइंट बना सकते हैं, इसमें कुछ विशेष नहीं करना आपको। polity में आपको ये दो तीन चीज़ें विशेष विशेष तौर पे याद रखनी है, जैसे आपको प्रस्तावना हुई, मौलिक अधिकार हुए, मौलिक कर्तव्य हुए, निर्देशक तत्व हुए, ये आपको ऐसे कैसे याद होने चाहिए। तो इन इन पे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप उन्हीं में से उनके आंसर को फ्रेम कर सकते हैं। ठीक है, देश की सुरक्षा की व्यवस्था, अंधविश्वासों तथा रूढ़ियों को दूर करने में सहायक, सामाजिक संपत्ति की सुरक्षा, लोकतंत्र को सफल बनाने में सहायक, प्रदूषण को दूर करने तथा स्वास्थ्य की रक्षा करने के लिए महत्वपूर्ण, अयोग्यता तथा अक्षमता को दूर करना। तो ये इस तरीके से इसके कुछ महत्व हो जाएंगे। संविधान के बुनियादी ढांचे का सिद्धांत, तो ये आधारभूत ढांचा है। ठीक है, संविधान के बुनियादी ढांचे का अर्थ है उन प्रावधानों से है जो संविधान के मूल दर्शन से संबंधित हैं। भारतीय राज्य व्यवस्था में लोकतंत्र सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, इसके लिए संविधान में मौलिक स्वतंत्रता दी गई है। संविधान के बुनिया संविधान के बुनियादी ढांचे के अनुसार संसद उन प्रावधानों में संशोधन नहीं कर सकती जो मौलिक स्वतंत्रता से संबंधित हैं। ठीक है, कुछ ऐसे प्रावधान हैं जिन्हें संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर या बुनियादी ढांचा माना गया है। ठीक है, उनमें संसद किसी तरीके का उसमें परिवर्तन नहीं कर सकती, जैसे कि आपकी प्रस्तावना हुई, मौलिक अधिकार हुए, ठीक है, नीति निर्देशक तत्व हुए, स्वतंत्रता हुई, लोकतंत्र, गणराज्य, धर्मनिरपेक्षता, इस तरीके की ये जो जितने भी प्रावधान हैं ये सभी आपके बुनियादी ढांचे के अंतर्गत आते हैं।
अब देखिए, संविधान के विकास में बुनियादी ढांचे के सिद्धांत का क्या योगदान है, एक क्वेश्चन ये आपका फाइव मार्कर में बन सकता है। तो इसमें देखिए आप सीधे सीधे पॉइंट लिख सकते हैं कि भारत के संविधान के अनुरूप शासन के संचालन को स्वतंत्रता में वृद्धि, ठीक है, ये सुदृढ़ता हो गया आपका एक पॉइंट। इसके बाद न्यायालय की स्वतंत्रता की रक्षा, शक्ति पृथक्करण, ठीक है, इसके बाद आपकी संवैधानिक और विधायी शक्तियों की स्पष्ट व्याख्या और मूल अधिकारों का संरक्षण, ठीक है। तो इस तरीके से ये आप पांच पॉइंट इसमें दे सकते हैं। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बन सकता है भारतीय संविधान की विशेषताएं। देखिए अगर ये फाइव मार्कर में क्वेश्चन आ सकता है तो आपको कुछ नहीं करना इसमें, ये सीधे इसी तरीके से आप फ्रेमिंग करके इसी तरीके के आप ये पॉइंट लिख सकते हैं, इसमें आपको कुछ अलग से नहीं करना रहेगा। तो इसमें देख लेते हैं भारतीय संविधान की विशेषताएं क्या क्या हो जाएंगी। आपका सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है, पंथ निरपेक्ष राज्य है, आपातकालीन उपबंध है, स्वतंत्र निकाय है, त्रिस्तरीय पंचायती व्यवस्था है, नीति निदेशक तत्व है, मूल कर्तव्य है, मौलिक अधिकार हैं, ठीक है। ये देखिए अब क्या है कि संविधान की विशेषताएं क्या हैं, जो भी संविधान में प्रावधान दिए गए हैं वो उसकी विशेषताएं हैं। आपको प्रस्तावना अगर याद है तो प्रस्तावना के जितने भी शब्द हैं वो उसकी विशेषताएं हैं, ठीक है। मौलिक अधिकार हुए, नीति निर्देशक तत्व हुए, ये सभी संविधान की विशेषताएं हैं। तो इसमें कोई ऐसा अलग से आपको याद करने की या रटने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपको संविधान के बेसिक नॉलेज है तो आप उसकी विशेषताएं बड़े ईजिली लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं संविधान के जिन्हें आपको पढ़ने की भी आवश्यकता नहीं है। अगर आपको संविधान के बारे में पता है तो आप आराम से इन क्वेश्चनों का आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं संविधान निर्माण समिति, ये आपका फाइव मार्कर में क्वेश्चन बन सकता है। तो देखिए संविधान निर्माण की समस्या के निवारण हेतु कई समितियों का गठन किया गया, जिनमें से कुछ प्रमुख समितियां थीं जैसे कि प्रांतीय संविधान समिति, प्रारूप समिति, मूल अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति। इसके बाद कुछ अन्य थी जिनमें मूल अधिकार उपसमिति, अल्पसंख्यक उपसमिति, नियम समिति और संचालन समिति, ठीक है। इसके आपका प्रारूप समिति पे क्वेश्चन बन सकता है, ये फाइव मार्कर में आपका क्वेश्चन आ सकता है। प्रारूप प्रारूप समिति के ऊपर टिप्पणी लिखी या फिर इसके क्या कार्य थे, इसके सदस्य कौन कौन थे, तो इस तरीके से यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो देखिए प्रारूप समिति का गठन हुआ था उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ये याद रखिएगा आप। इसके अध्यक्ष थे बी आर अंबेडकर, ठीक है। इनका निर्वाचन पश्चिम बंगाल से हुआ। इसके जो अन्य सदस्य थे उनके नाम थे N Gopal Swami Iyengar, Alladi Krishna Swami Iyer, doctor K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla, N Madhav Rao, T T Krishnamachari, ठीक है। तो इस तरीके से ये सात सदस्यीय समिति थी। इसका कार्य क्या था? इसका कार्य था परामर्श शाखा द्वारा संविधान का परीक्षण करना एवं संविधान सभा का प्रारूप तैयार करना, ठीक है। तो इनने अपनी रिपोर्ट जो सौंपी थी वो 21 फरवरी 1948 को अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, ठीक है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक रहेगा हमारा समान नागरिक संहिता, ये काफ़ी ज़्यादा आपका देखिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है इस बार, क्योंकि आपको पता है गुजरात और उत्तराखंड दो स्टेट हैं जहाँ पे समान नागरिक संहिता को लेके अभी जब चुनाव हो रहे थे वहाँ पे तो काफ़ी ये चर्चा का विषय बना था, ठीक है। वहाँ की आ, सरकारों ने समान नागरिक संहिता को लागू करने के लिए प्रावधान करने का योजना पे कार्य करना शुरू कर दिया है। तो ये इस बार आपका क्वेश्चन बिल्कुल बन सकता है, इसके हंड्रेड परसेंट चांस है, तो इसको आप थोड़ा अच्छे से याद कीजिएगा, ठीक है। समान नागरिक संहिता ये आर्टिकल आपके चवालीस में है, नीति निदेशक तत्व के अनुच्छेद चवालीस में दिया गया है, ठीक है। भारत के सभी नागरिकों हेतु एक समान कानूनों, सिविल मामले जिसमें शामिल होंगे का समूह है, जिसका लक्ष्य व्यक्तिगत कानूनों, धार्मिक ग्रंथ व रीति रिवाजों पर आधारित कानून जो भी हैं, जैसे कि देखिए मुस्लिम जो समुदाय है उनका अलग चलता है, ठीक है, जबकि इसके अलावा जो ईसाई समुदाय है उनका अलग जो उनके नियम कानून चलते हैं, उनको प्रतिस्थापित करना है, ठीक है। एक देश एक कानून इसकी टैगलाइन रहेगी और इसमें आप उदाहरण दे सकते हैं तीन तलाक को, जो अभी तीन तलाक को समाप्त किया गया है, ठीक है। इसके बाद इसमें आप लिख सकते हैं भारत में सभी नागरिकों के लिए एक समान कानून होगा, चाहे वह किसी भी धर्म, संप्रदाय या जाति का हो। इन कानूनों को सार्वजनिक कानून के नाम से भी जाना जाता है। इसका उल्लेख अनुच्छेद चवालीस में है। अभी यह केवल एकमात्र स्टेट जो गोवा है वहाँ पे लागू है, ठीक है। इसकी आवश्यकता के पॉइंट देख लेते हैं। ये आपका एक क्वेश्चन अलग से बन सकता है कि एक समान सिविल संहिता की क्या आवश्यकता है वर्तमान परिप्रेक्ष्य में, आप लिखिए, इस तरीके से आपका क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो इसमें आपके आवश्यकता के जो बिंदु हैं वो रहेंगे आपके क्या, राष्ट्रीय एकता एवं अखंडता हेतु आवश्यक है, धर्म जाति क्षेत्रों के भेदों को कम करने हेतु आवश्यक है, समान नागरिक समाज की स्थापना करने हेतु महत्वपूर्ण है, सामाजिक आर्थिक न्याय को प्राप्त करने में सहायक है, वोटों के ध्रुवीकरण की समस्या से निजात होगी, तंत्र के लिए आवश्यक है, संवैधानिक लक्ष्यों की पूर्ति में सहायक है। तो ये आपके छः सात पॉइंट हैं, तो ये आप ऐसे कैसे छाप दीजिएगा। ये इस बार काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है, तो इसको आप थोड़ा अच्छे से याद कीजिएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।